चलिए आज मैं आपको बताता हूँ कि organic chemistry की जो शुरुआत है उसकी history kya hai. अच्छा, आप मुझे सबसे पहले ये बताइए कि ये जो खनिज पदार्थ होते हैं, जंतु पदार्थ होते हैं, वनस्पति पदार्थ होते हैं, ये सब क्या होते हैं? तो देखिए सरल भाषा में इनका कहने का मतलब ये है, वनस्पति पदार्थ देखिए क्या होता है। तो देखिए जो पदार्थ वनस्पति से पदार्थ प्राप्त होते हैं वो क्या कहलाते हैं, वनस्पति पदार्थ कहलाते हैं। उसके बाद देखिए खनिज पदार्थ, देखो खनिज पदार्थ का मतलब ये होता है जो खनिजों से प्राप्त होते हैं वो खनिज पदार्थ कहलाते हैं। उसके बाद जैसे आता है कि जंतु पदार्थ, जंतु पदार्थ वो होता है जो जंतुओं से पदार्थ प्राप्त होते हैं, जैसे कि हीमोग्लोबिन हो गया, हार्मोन हो गया, तो ये सब क्या होते हैं, जंतु पदार्थ होते हैं। क्यों? क्योंकि ये जंतुओं से पदार्थ हमें प्राप्त होते हैं। उसके बाद देखिए जैसे कि अच्छा का, कार्बनिक पदार्थ क्या होते हैं। देखिए कार्बनिक पदार्थ का मतलब होता है जो जीवधारियों से पदार्थ प्राप्त होते हैं, यानी कि जो सजीवों से पदार्थ प्राप्त होते हैं वो सब क्या कहलाते हैं, कार्बनिक पदार्थ कहलाते हैं। और अकार्बनिक पदार्थ कहलाते हैं जो निर्जीवों से पदार्थ प्राप्त होते हैं। निर्जीव में जैसे कि भूरपट्टी हो गया, भूगर्भ हो गया, या फिर जैसे कि आप कह सकते हो चट्टान, चट्टानों से भी जो पदार्थ प्राप्त होते हैं वो अकार्बनिक पदार्थ कहलाते हैं। तो देखिए ये जो कार्बनिक पदार्थ हैं, अकार्बनिक पदार्थ हैं, तो इन सब का जब क्लासिफिकेशन हुआ, यानी जब इनका सबका वर्गीकरण हुआ, तब देखिए बर्जीलियस ने एक सिद्धांत दिया था, उस सिद्धांत का नाम था जैव शक्ति सिद्धांत। अच्छा देखिए ये जैव शक्ति सिद्धांत क्या था। देखिए जैव शक्ति सिद्धांत में उसने ये कहा था, तो देखिए बर्जीलियस का कहने का मतलब ये था, यानी उसका मानना ये था कि ये जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं इन्हें हम लैब में नहीं बना सकते हैं, और ये जो अकार्बनिक पदार्थ होते हैं इन्हें हम लैब में बना सकते हैं। तो ये कहना था बर्जीलियस का। तो बर्जीलियस के इसी विचारधारा को कहा गया जैव शक्ति सिद्धांत, क्योंकि जो बर्जीलियस था उसका कहने का मतलब ये था, ये जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं ये हमें जीवधारियों से पदार्थ प्राप्त होते हैं और इनमें एक अद्भुत तरह की शक्ति होती है, इसलिए उसने कहा था कि ये जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं इन्हें हम लैब में नहीं बना सकते हैं, ठीक, और जो अकार्बनिक पदार्थ होते हैं इन्हें हम लैब में बना सकते हैं। चलिए मैं आप अब आपको बताता हूँ कि इनका जो जैव शक्ति सिद्धांत था इसका अंत कैसे हुआ। अब देखिए मज़े की बात यह है कि इन्हीं का एक छात्र था, स्टूडेंट था, उसका नाम था होलर। होलर तो देखिए होलर ने 1828 ईस्वी में ये जो होता है ना अमोनियम साइनेट, अमोनियम साइनेट को उसने क्या किया था, गर्म किया था। तो जब उसने इसको गर्म किया तो बन गया यूरिया। जब यूरिया बन गया तो उसके छात्र ने ये जो प्रयोग किया, ये जो यूरिया उसने बनाया, ये क्या है, यूरिया एक देखिए एक कार्बनिक पदार्थ है। जब उसने इस कार्बनिक पदार्थ को बना दिया तो देखिए इससे जो बर्जीलियस था उसको एक झटका लगा। झटका इसलिए लगा क्योंकि उसने तो कहा था कि कार्बनिक पदार्थ को हम लैब में नहीं बना सकते हैं और इसने बना दिया। तो इसलिए उनके जो ये जैव शक्ति सिद्धांत था इसको एक झटका मिला। ये जब पहला झटका था, ठीक। उसके बाद फिर 1845 ईस्वी में एक और वैज्ञानिक आया, कोल्बे नाम था। उसने क्या किया था, उसने कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन इन तीनों को मिला करके एस्टिक अम्ल बनाया था, ठीक। तो देखिए ये एस्टिक अम्ल उसने कैसे बनाया था अभी मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद 1856 ईस्वी में बर्थेलो नाम का एक वैज्ञानिक आया, उसने क्या किया, उसने भी कार्बन हाइड्रोजन की हेल्प से उसने भी बना दिया मीथेन गैस। जब उसने भी मीथेन गैस बना दिया, देखिए ये जो मीथेन गैस है ये भी कार्बनिक पदार्थ था, तो जब उसने इसको बना दिया तभी से पता चल गया सब लोगों को कि ये जो कार्बनिक पदार्थ हैं इनको भी हम लैब में बना सकते हैं, ठीक। तो वहीं से इनके जो जैव शक्ति सिद्धांत था इसका अंत हो गया, क्योंकि इनका कहना था कि कार्बनिक पदार्थ जो होते हैं उनको हम लैब में नहीं बना सकते हैं और जो अकार्बनिक पदार्थ होते हैं उनको हम लैब में बना सकते हैं। लेकिन इन सब के प्रयोगों से पता चल गया कि इनका जो जैव शक्ति सिद्धांत है ये सरासर झूठा है, तभी से इनका ये जो सिद्धांत है इसका अंत हो गया। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे कोल्बे ने एस्टिक अम्ल बनाया था और कैसे बर्थेलो ने मीथेन गैस बनाया था।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
चलिए मैं आपको सबसे पहले बताता हूं कि कैसे होलर ने यूरिया बना करके बर्जीलियस को सबसे पहला झटका दिया था। तो देखिए उसने कैसे बनाया था। देखिए सबसे पहले आप भी बना सकते हो। सबसे पहले अमोनिया लीजिए, ठीक। सबसे पहले अमोनिया, अमोनिया क्या होता है, एन एच थ्री होता है, ठीक। इसको लीजिए, इसमें मिला दीजिए साइनिक अम्ल। साइनिक अम्ल क्या होता है, साइनिक अम्ल होता है एच सी ओ एन, ठीक। इसको लीजिए, इन दोनों को मिला लीजिए, ठीक। इन दोनों के देखिए ये साइनिक अम्ल है, ये अमोनिया है। जब इन दोनों को मिलाओ, मिलाकर जब रिएक्शन करोगे तो जानते हो क्या बन जाएगा, तो ये बन जाएगा आपका अमोनियम, तो ये बन जाएगा अमोनियम साइनाइड, अमोनियम साइनाइड, ठीक। कैसे बनेगा देखो, यहाँ पर जो एक एच है ये एच इसमें मिल जाएगा तो क्या बन जाएगा, एन एच फोर बन जाएगा। उसके बाद क्या बचेगा, सी ओ एन, तो इसको लिख दीजिए यहाँ पर सी ओ एन, ये आपका है अमोनियम साइनाइड, लिख देता हूं मैं आपको, ये है आपका अमोनियम साइनेट, ठीक, ये है अमोनियम साइनेट। फिर उसने अमोनियम साइनेट को लेकर के गर्म कर दिया। जब इसको इसने गर्म किया तो देखिए N H four C O N, ठीक, ये अमोनियम साइनेट को जब इसने क्या किया, गर्म किया, जब इसने गर्म कर दिया तो जानते हो क्या बन गया, तब बन गया आपका यूरिया। यूरिया क्या होता है, देखिए यहाँ पर देखिए कितने एक एन ये है, एक एन ये है, ठीक। ये कैसे बनेगा, देखिए यहाँ पर एक एन ये है, एक एन ए है, ये है, ठीक। तो इस एन को भी दो हाइड्रोजन दे दीजिए और इस एन को भी दो हाइड्रोजन दे दीजिए, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एन एच टू, उसके बाद क्या बचेगा, उसके बाद आपका बचेगा सी ओ, उसके बाद यहाँ पर ये जो एन है इसको भी दो हाइड्रोजन दो, दो दे दोगे तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका यूरिया, ठीक। तो ऐसे आप इसको याद रख सकते हो, ठीक। तो देखिए कैसे बनेगा, यहाँ पर देखिए इस एन को दो हाइड्रोजन दे दीजिए और इस एन को दो हाइड्रोजन दे दीजिए तो बन जाए आपका यूरिया बन जाएगा। तो सबसे पहले उसने क्या किया था, अमोनिया को लिया था, साइनिक अम्ल में मिलाया था तो बन गया था अमोनियम साइनेट। फिर अमोनियम साइनेट को उसने गर्म किया था तो बन गया था यूरिया। कितना आसान था। तो इस तरह से जब पहली बार यूरिया बना था तो बर्जीलियस को पहला झटका मिला था। झटका का मतलब कि उसने जो जैव शक्ति सिद्धांत दिया था वो झूठा साबित हुआ। उसके बाद हमारे आ गए थे कोल्बे नाम के वैज्ञानिक ने। उसने क्या किया था, उसने देखिए मैं आपको बताता हूँ, उसने लिया कार्बन, उसमें मिला दिया हाइड्रोजन, ठीक। उसके बाद इसने जब इसको मिला दिया तो देखिए इसको इसने कितना गर्म किया था, 2500 अंश सेल्सियस पर इसने इसको गर्म किया था, ठीक। तो देखिए यहाँ पर क्या बन गया था, तो यहाँ पर बना था सी टू एच टू। देखिए इसको आप संतुलित करने के लिए इधर दो से आप गुणा कर दीजिए, ठीक। तो देखिए इसको 2500 अंश सेल्सियस पर जब गर्म किया था तो बना था सी टू एच टू, ठीक। अब इसी सी टू एच टू को उसने क्या किया, सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में, सल्फ्यूरिक अम्ल क्या होता है, एच टू एस ओ फोर, ठीक, तनु H two H two four की उपस्थिति में इसने जब इसको गर्म किया था तो जानते हो क्या बन गया था, तो बना था, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, ठीक, आप इसके आगे लिखिएगा तो यहाँ पर हो जाएगा C H three C H O, ये बना था, ठीक। अब इसके बाद फिर इसको, इसको उसने किया था एच टू ओ टू की उपस्थिति में, फिर इसको जब इसका रिएक्शन कराया तो जानते हो क्या बना था, तब जाकर बनाया था C H three C double O H. ये क्या है, ये है एसिटिक अम्ल, तब जाकर एसिटिक अम्ल बना था, ठीक। सबसे पहले उसने कार्बन हाइड्रोजन को लिया और इसको 2500 सेल्सियस पर गर्म कर दिया तो बन गया सी टू एच टू बन गया। अब इसके बाद जब तनु एच टू एस ओ फोर यानी सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में जब इसने कराया था, यहाँ पर पारा सल्फेट भी होगा, ठीक, तो एच टू एस ओ फोर इसकी यानी इन दोनों की उपस्थिति में जब इसने कराया था तो बन गया था C H three C H O बन गया था, ठीक। फिर उसके बाद इसको क्या किया, इसको भी इसने एच टू ओ टू की उपस्थिति में जब फिर से रिएक्शन कराया तब जाकर बनाया था एसिटिक अम्ल। तो इस तरह से कोल्बे ने इनको हैरान किया था बना करके, ठीक।
क्योंकि ये भी एक कार्बनिक पदार्थ है, ठीक। उसके बाद हमारे तीसरे वैज्ञानिक थे, 1856 ईस्वी में इन्होंने ये झटका दिया था। इसके बाद इनका जो जैव शक्ति सिद्धांत था वो पूरी तरह से उसका अंत हो गया था, ठीक। तो इस वैज्ञानिक का नाम था बर्थोले, क्या नाम था? बर्थोले, ठीक। तो बर्थोले ने क्या किया था, बर्थोले ने भैया देखो कार्बन लिया था, हाइड्रोजन लिया था, ठीक। इन दोनों को इन्होंने क्या किया, 25 सेल्सियस पर इन्होंने भी गर्म किया तो भैया बन गया था क्या, मीथेन बन गया था। लेकिन इन्होंने क्या किया था, देखिए इन्होंने भी कार्बन हाइड्रोजन लिया था, लेकिन जितना कार्बन इन्होंने लिया उतना हाइड्रोजन भी लिया, तो दोनों को एक ही मात्रा पर जब इन्होंने किया था तो ये बना था सी टू एच टू, और इन्होंने क्या किया, थोड़ा सा इसको ज़्यादा कर दिया, यानी हाइड्रोजन की मात्रा थोड़ा सा ज़्यादा कर दिया था कार्बन की तुलना में, इन्होंने इसको ज़्यादा कर दिया था, और 25 सेल्सियस पर इन्होंने भी इसको गर्म किया तो बन गया मीथेन। तो इस तरह से जब बन गया था, तो जब मीथेन बन गया था तो देखिए ये भी एक कार्बनिक पदार्थ है। तो इस तरह से यानी कि जैव शक्ति सिद्धांत जो था उसका अंत हो गया था। तो आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी ये छोटी सी जानकारी पसंद आई होगी और साथ में आपको समझ में भी आया होगा। If you have any doubt you can write below in the comment box. तो चलते हैं फ्रेंड्स, मिलेंगे अगले वीडियो में। So thanks for watching and see you again in next video.